Dear student, you are watching Tuition ICSE Online, this is Prem. 2021 में बोर्ड एग्जामिनेशन कंडक्ट करवा लेना वह अभी CBSE या CISCE के लिए अभी के समय में बड़ा ही मुश्किल काम लग रहा है। कुछ दिन पहले भारत के एजुकेशन मिनिस्टर ने CBSE के क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ 2021 के बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए शुरुआत और अंत के डेट यानी 4 मई से लेकर 10 जून तक अनाउंस तो कर दिया, लेकिन एक महीना बीतने को है, अभी तक प्रॉपर डेट शीट नहीं आई। यही बात CISCE के साथ है कि वह डेट शीट को या प्रोबेबल डेट को भी नहीं अनाउंस कर रही है। कुछ दिन पहले मैंने वीडियो बना के बताया था कि CISCE डमी बोर्ड एग्जामिनेशन को कंडक्ट करके यह सिक्योर करना चाहेगी कि उसके board examination for ICSE class tenth और ISC क्लास ट्वेल्थ 2021 कंडक्ट हो जाए। इसी को पुष्टि करते हुए 23 जनवरी को ला मार्टिनेट फॉर बॉयज कोलकाता के स्कूल ने और ला मार्टिनेट फॉर गर्ल्स कोलकाता के ने यह कंफर्म किया कि वे मार्च से अप्रैल के बीच में ऐसे डमी एग्जामिनेशन को कंडक्ट करेंगे। इसके लिए स्टूडेंट को बुला के ये बोर्ड एग्जामिनेशन किस तरह से हो पाएंगे इसको सिक्योर करने की पूरी कोशिश करेंगे। जिस तरह से बातें और बताई जा रही है कि देश भर में खास करके मुंबई में नरसिंह मोंजी के साथ साथ बहुत सारे ऐसे स्कूल हैं, जैसे रांची में Bishop Westcott boys high school, ये सभी इस तरह के dummy board examination for ICSE class tenth और ISC क्लास ट्वेल्थ 2021 कंडक्ट करके यह देखना चाहेंगे कि स्टूडेंट बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए किस तरह से टर्नअप होते हैं और कोविड नाइन्टीन के इस पेंडेमिक वाले सिचुएशन में स्टूडेंट को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के एसओपीज के ध्यान में रखते हुए किस तरह से सोशल डिस्टेंसिंग, थर्मल स्कैनिंग और सैनिटाइजिंग के पूरे माहौल को फॉलो करते हुए बोर्ड एग्जामिनेशन को कंडक्ट करवा लिया जाए। डेट शीट उसके बाद ही आने की संभावना रखती है, क्योंकि पैंडेमिक के इस दौर में यह पहला फुल फ्लेज्ड बोर्ड एग्जामिनेशन होगा जिसमें CBSE और ICSE बोर्ड की मान लीजिए तो करीब 50 लाख स्टूडेंट मूव करेंगे क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ के बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए। अगर उनके पेरेंट्स और व्हीकल के साथ सारे मूवमेंट और ह्यूमन बींग्स को इंक्लूड कर लिया जाए तो 1 करोड़ से 1.5 करोड़ के बीच में मूवमेंट होने की संभावना डेली या प्रत्येक 2 दिन पर होने वाले हैं। तो इतने मूवमेंट को किस तरह से government of India, state government और रिस्पेक्टिव जो एग्जाम कंडक्टिंग स्कूल है कंट्रोल कर पाएंगे, यह एक बड़ी बात है। हालांकि यह स्टैटिस्टिक्स कुछ एक्सएजरेट है, लेकिन जिस तरह की बातें बोली जा रही हैं उसके मुताबिक अगर 50 लाख से 1 करोड़ स्टूडेंट और उनके पेरेंट्स का कंबाइंड मूवमेंट होता है तो यह भी चुनौती से बड़ा काम होगा, क्योंकि इतने बड़े संख्या में स्टूडेंट का मूवमेंट अभी तक किसी भी एग्जामिनेशन में नहीं हुआ है। यही कारण है कि बोर्ड एग्जामिनेशन को लेकर government of India, education ministry के साथ साथ डिफरेंट एग्जाम ऑर्गेनाइजिंग बॉडी अपने थिंकिंग और हर तरह के स्किल को प्रैक्टिस करके देखना चाहती है कि इन एग्जामिनेशनों को सक्सेसफुली कंडक्ट कैसे किया जाए, और इसको लेकर जिस तरह के अटेम्प्ट चल रहे हैं उनका सक्सेसफुल Conduction ही बोर्ड एग्जामिनेशन के होने के 100% श्योरिटी को तय करेगा। इससे पहले अभी स्टूडेंट के साथ साथ पेरेंट्स, टीचर और स्कूल के बीच में भी एक पैनिक कॉल बना रहेगा कि ये एग्जामिनेशन किस तरह से, कैसे और किन डेट में फाइनल कंडक्ट होते हैं। तो अभी तक के लिए यह एक बहुत बड़ी बात, एक थम्स अप बनता है। You can consider to subscribe the channel.